दस लाख में बात हुई थी और तुमने तो दो ही लाख रुपए दी। फांसी पर लटकाया जाए चारों मानसों को।
बहुत सारी जगह ऐसी है जहाँ पे बेटियां गलत है, बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पे बेटे गलत है, बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पे सास पूरे के पूरे घर का नाश करवा देवे है। और माँ जब भी बात करे है इसकी आंखें का पानी मतलब रुक नहीं रहा है, ये अपने आप ने बड़ा कंट्रोल भी कर रही है।
मोदी कड़ा पड़ा सोन लाग रहा है आज। अग जो बेटी बोले पढ़ाओ लिखाओ और बोले वो ये नारे लावा है कि भ्रूण हत्या कर, बंद करो। रिश्ता अच्छा तो भ्रूण हत्या हो जाए वो बढ़िया। जो हमने लिखाई पढ़ाई पाली पोसी और मेरी पढ़ी पढ़ाई बेटी खत्म कर दी। केजरीवाल कहाँ पड़ा सो रहा है आज? कलोई से है जो नम्रता बेटा कहीं सुन रही हो और तो उससे भी ये रिक्वेस्ट है मेरी कि वो मेरी बेटी उससे सिर्फ मड़ी सी लगाव था नम्रता से, एक बारी वो मेरे पास।
राम राम जी सारे देखने वाले ने। और आज पहुंचे हैं जी हम bahadurgarh में, और वही दुखद आप लोगों को जैसे पता भी होगा पूजा वाले मामले का, वही बेटी का रोना आज फिर उस गुड़िया की शादी ने आप लोगों को मैं बता दूं, क्योंकि हमारी ये पहली वीडियो है। और जो गुड़िया यहाँ से ब्याही गई थी, मुंड के मुंड के ब्याही गई थी ना, मुंड के उसकी शादी करी गई थी तकरीबन चार महीने पहले। और चार महीने के बाद यूं लगा लीजिए आज उसने अट्ठाईस तारीख ने उसकी डेथ हो चुकी। और उस लड़की की अ, मतलब ये भी जितने भी हालात हुए हैं, मतलब ससुराल जो पक्ष था उस गुड़िया के साथ चार महीने से ना तो कोई अच्छी तरह से वार्तालाप होया करे थी, फिर भी गुड़िया ने यूं ही सोची थी कि भाई शायद मेरा घर बसा रह जावे। और आज सबसे मेन बात क्या है कि बेटी का जो दर्द है वो, वो सबसे पहली बात है कि माँ, सबसे बड़ा दुख होता है उसकी माँ ने। दुख हुआ है सारे परिवार ने भी, वैसे रिश्तेदारों ने भी, लेकिन माँ तो माँ होया करे जी, सबसे बड़ा दुख होता है एक माँ ने। और एक दो बात हम इनके घर वाले से ज़्यादा ना पूछेंगे, एक दो बात जो मेन मेन है वो पूछते हुए चलेंगे और आप लोगों तक पहुंचावेंगे। और आप लोग ही डिसाइड कीजिएगा कि इन लोगों के साथ क्या होना चाहिए। हम सभी के पास ये बेटियां हैं, अगर बेटियां इसी तरह जाती रहेंगी तो हमारी जो है आगे आने वाली जो नस्लें हैं, आगे आने वाली जो हमारी पीढ़ी है वो बेटियां रहित हो जाएगी, जो कि सब ने डर लागन लाग जाएगा कि अगर हमारी बेटी होगी और उसके साथ इस तरह का कोई कांड हो जावे है तो उससे पहले हमारा मरण हो जाए है। तो जी ये, अ, उस गुड़िया का परिवार, चाची ताई, मम्मी, उसकी बहन, दादी, मतलब यूं लगा लीजिए उनके रिश्तेदार भी यहाँ पे बैठे हुए हैं। और ये उस गुड़िया की मम्मी है पूजा की, और तो इनसे बात करते हुए चलेंगे जी। सबसे पहले तो, अ, देखो राम रमी का तो मेरे हिसाब से इस तरह का माहौल है, तो मैं यूं पूछना चाहूँगी जी गुड़िया की शादी कब हुई थी? आ, एक तो आप हमारे दर्शकों न्यू बता दो, अ, सबसे पहली बात तो यही बता दो जी।
जी बीस जून को गुड़िया की शादी हुई थी और हमने यहाँ से जो कर शादी होने के बाद विदाई कर दी। विदाई होने के बाद उस हमने उस उसमें दहेज में जो सामान देना था वो दे दिया था और दो लाख का चेक दिया था। उस चेक, वो चेक उसने उसके ससुर ने रास्ते में ही खोल के जुकर देख लिया, देख लिया तो उसने अपनी सास के, अपने जुकर घरवाले के पास फ़ोन किया और फ़ोन करने के बाद उसको इतना गुस्सा हो गया कि जो मेरी लड़की वहाँ उनके दरवाजे पर पहुँची तो वो एक हमारे यहाँ रस्म होती है वो जो गोद वाली, तो उसने वो लड़की की गोद भी नहीं ली और जैसे भाई सास उतारने आती है वो वहाँ तक आई भी नहीं लड़की के पास।
हाँ।
और फिर लड़की वहाँ पहुँची तो उसने एक दो घंटे के बाद ही उसने ये प्रश्न किए लड़की से, क्या दस लाख में बात हुई थी और तुमने तो दो ही लाख रुपए दिए और आठ चाहे तो इस दो लाख को भी ले, ले जाइए अपना जाती आना और ना तो आठ लाख और होने चाहिए। ये बात सिर्फ मम्मी पापा से बतानी और किसी से जिक्र नहीं करना।
आप सुनो हो जी सारे यह बात है, उन लोगों का कहना यो था कि भाई, अ, दो लाख रुपए तेरे मम्मी पापा ने दिए हैं, जबकि बात हमारी दस लाख में हुई थी। मैंने एक बात समझ में ना आती, ये जो छोरा ने ब्याह है ये छोरी आले के घर तक साहूकार बनना चाहे हैं के? अरे थारा दोरे भी छोरी है, थारी जो छोरी है उन तो तुम कितना धन दे सको हो, न्यू बता दो पहली बात है।
और फिर एक बात और, और फिर बिचौलिया दोषी ठहरा दिया, क्या हमने बिचौलिया से बात हुई थी? बिचौलिया से कोई बात नहीं हुई। वो बिचौलिया ऐसे हमारी बुआ है, वो उस मेरे फूफा जी की जो कर वो तबीयत ज़्यादा डाउन हो रही है इसलिए वो नहीं आ रही, वो कल हाँ कल आएगी वो, उससे वो भाई उसकी सब ये कह रहे हैं, वो भी नु कहा है कि भाई हमने बिचौलिया से बात की, जब हमने ये एक बात कह दी थी भाई जब हमारा तुम्हारा रिश्ता जुड़ने जा रहा है, बिचौलिया का तो क्या है कि भाई वो जैसे भाई रिश्ता बताता है। हमने जब एक बात बता भाई हमने ऐसे कहा था भाई हमारे पास सुक्की लड़की है, तो उसने ऐसे कौन क्यों नहीं बोला कि भाई हमने तो बिचौलिया से दस लाख रुपए की बात कर रखी है। ये उन्होंने बिल्कुल गलत कह रखा है, कोई बिचौलिया से कोई वो नहीं था, ये उनका एक वो था क्या लड़की फेरों में आ जाए और फिर दबाव भाई जो कर शर्म के मारे घर के रपिए दे।
नहीं, एक बात मेरे समझ में ना आती, चाहे बिचौलिया तो बात भी हो रही जो उनने न्यू बताऊं उनने धन चाहिए था कि उनने अपने घर की वंश बेल चलाने खातर एक बहू चाहिए थी। मतलब, अ, छोरी है कि आजकल कोई भी अहमियत को नहीं रही। उनने तो एक मिनट में कहा दी बिचौलिया गेला बात हुई। पहली बात तो आमने सामने बात करते, दूसरी बात आप लोगों ने डूब के मर जाना चाहिए जो अपनी बेटी ने देन लाग रहे हैं, सारी चीज देन लाग रहे हैं धरती, उसके बावजूद भी तुमने रुपये चाहिए हैं। क्या सब रुपया ही रह गया सब कुछ, इंसानियत नाम की कोई चीज रही है कोई ना। और तुम लोग खुद काम करते हो, अ, जिसके यहाँ पे ये गुड़िया ब्याही गई थी, मैं आपने बता दूं, उसका जो हस्बैंड है वो सरकारी स्कूल में क्लर्क के पद पर था, और जो ससुर है वो क्या पता जी इनकम टैक्स में लग रहे, देखो इनकम टैक्स में लग रहा है, इसका तो चस्का वो लाग लिया होगा, सात पांचों आंगली बराबर नहीं होती, आप बुरा मत मानिएगा, लेकिन जहां पर इस तरह की वारदात हो जाए ना जी, हमने इस तरह की बातें दर्द देवे हैं।
तो आप जो भी इनकम टैक्स में आप लग रहे थे, नाम हम आपका जानते कौन है, लेकिन आपने डूब कर मर जाना चाहिए, आपने तो सारे का सारा परिवार समझाना चाहिए था जी। आपके यहाँ पर भी बेटी होगी, आप अपनी बेटी ने कितना के दे दोगे? आप दोनों बेटी कौन है? आपकी बेटी तो बेटी जो उसने जेल में भी ना जान देते, और इनकी बेटी बेटी कौन है थी? वह सिर्फ वैसे ही पेड़ का तो तोड़ रखी थी, धरती ठाकन पकड़ दी, दे दी एक भाई लो, और थारा जी करो जब उड़ा दो इस पत्थर ने, डूब कर मर जाना चाहिए जी आपने। और इसके बारे में जी आपके कुछ कार्रवाई हुई है प्रशासन से, मतलब आपके उम्मीद जाओ हो कितनी के कार्रवाई हो चुकी, थोड़ी या और बता दो हमने।
जी हम प्रशासन से उम्मीद चाह रहे हैं कि जैसे मेरी बेटी के साथ हुआ है वैसे ही उन, उनको भी फांसी पर लटकाया जाए चारों मानसों को। और जो भाई बेटी को अब तक भी प्रशासन भाई गिरफ्तार नहीं कर रहे थे, प्रशासन से यह शिकायत है कि भाई प्रशासन वाला का भी तो अपने जो का छाती पर हाथ धर के उनके भी तो बेटी होगी। आज वे ये बात कह रहे हैं कि भाई के तो के वो लाग रहा है भाई देखेंगे देखेंगे, उनका कि मड़ा मोटा दया धर्म भी तो नहीं होना चाहिए कि भाई लड़की इसकी इनकी भी थी, तो वो अरेस्ट क्यों नहीं करी जा रही अब तक, क्या बात है?
नहीं, आपका कहने का मतलब है कि उनके घर से उनकी जो लड़की थी उसका भी नाम आपने मैं ले रखा है, अरेस्ट नहीं करी गई है। तो जी प्रशासन से भी हमारी भी रिक्वेस्ट है या और साथ में इस परिवार की भी रिक्वेस्ट है, आके जो भी कार्रवाई होनी है वह देखो होनी चाहिए, क्योंकि न्यू के अगर जी बेटी सबके बराबर है, और अगर उनकी बेटी आ, का भी हाथ है मैं, और अगर वह बाहर है तो बहुत बड़ी गलती है जी आप लोग।
आज एक गरीब की बेटी के साथ ऐसा हुआ है, कोई प्रशा-, प्रशासन वो नहीं कर रहा है। एक जो पैसे वाली बेटी है उसका वो कर नहीं रहे, अक भाई उसको अरेस्ट नहीं कर रहे। कहाँ मुंडके वाले वहाँ जा रहे हैं अक भाई हमारे गांव की इज्जत है, हमारी ऐसे है वैसे है। वो गांव वालों को भी डूब के मर जाना चाहिए, उनके भी बेटी होगी, उन अपनी छाती पर हाथ नू रखना चाहिए। अक एक बेटी ये भी थी, गांव वाले नू पता भी होगा कि भाई कैसी बेटी थी, तो उनने भी तो न्यू सोचना चाहिए गांव वाले ने भी अक भाई वे गलत का साथ क्यों दे रहे हैं एक झूठी इज्जत के लिए। तो ये, ये उस तो मुंडके वाले जो आदमी है उन ते भी यह शिकायत है मेरी एक, जो, जो वहाँ गए हैं थाने में कि भाई बेटी नहीं अरेस्ट होने देंगे, ये हमारी इज्जत है, तो उन पे भी लान-, लालत है कि वे ऐसे गलत का साथ दे रहे हैं।
तो जी सारे मुंडके वासियों से भी ये इनकी शिकायत है आप लोगों से, और जितने भी प्रशासन वाले हैं उनसे भी शिकायत है कि जो कार्रवाई होनी चाहिए वह कार्रवाई नहीं हो रही। और दूसरी बात है, अगर बेट ये एक कार्ड रखा है अपने मोदी ने, बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ, अगर इस तरह से बेटी बचती रही ना जी तो एक दिन बेटियों का नाम निशान नहीं रहेगा। और दूसरी बात है, जिसके घर में भी बेटी आ जाए उन्हें भी नहीं सोचनी चाहिए, हम भी जो उस, उसकी सास है वह भी किसी की बेटी होगी, वह भी कदे ब्याह का आई होगी, अगर उसके साथ इस तरह का होता तो कैसा लगता। कल अगर उनकी बेटी भी ब्याही जाए और उसके साथ ऐसा हो जाए तो कैसा लगेगा। अपने दिल पर हाथ रख कर देखिए, बेटी बेटी हो है जी, आपकी है या मारी है या किसी और की है, बेटी हर किसी की एक जैसी होनी चाहिए। न्यू के आकर जी हर तरफ ने आ, हम न्यू नहीं कहते कि भाई एक के तरफ का बहुत सारी जगह ऐसी है जहाँ पे बेटियां गलत है, बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पे बेटे गलत है, बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पे सास पूरे के पूरे घर का नाश करवा देवे हैं। तो आपने यह बात सोचनी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि जी अगर इस तरह से बेटियां हमारी यूं ही जाती रही, अगर इसका इसके बारे में कुछ भी हमने कार्रवाई नहीं आगे बढ़ाई और आप लोग एकजुट होकर ने इन लड़कियां ने इंसाफ नहीं दिला पाए तो कोई फ़ायदा नहीं जी हमारा समाज में। तो आप लोगों से यह रिक्वेस्ट है जी, आप जितनी भी प्रशासन से भी हमारी भी यह रिक्वेस्ट है कि जितनी भी हो सके आप इस कार्रवाई को थोड़ा आगे बढ़ाओ जी और सबने एक साथ लेके चलो जी। और कुछ आप कहना चाहोगे?
और एक जी अगले दिन ये बात हुई, वो रिकॉर्डिंग भी हमारे पास है, जो मैं, अ, मेरी और उसकी सास की जो बात हुई है वो भी रिकॉर्डिंग है, और जो, अ, उसके ससुर से बात हो रही है वो भी हमारे पास रिकॉर्डिंग है। और वो जो उस दि-, उस दिन हम लड़की को नहीं भेज रहे थे, जो उसके साथ आए थे, जो उसकी भाभी आई थी, सास की भाभी आई थी कलोई से, और जो उसकी सास के मामा का लड़का आया था वो कह रहा था मौसी जी हाथ जोड़ रहे हैं, मैं भी पांच बहनों का भाई हूँ, आज वे कहाँ गए, आज वे आ-, इतने भी नहीं है कि भाई जाकर हम के उनका न्यू थोड़ी ना है कि भाई हम, हमने नहीं पता भाई कौन दोषी है कौन निर्दोष है, भाई वे तो न्यू है अग भाई अपने जो भाई, भाई भाईचारे रिश्तेदारी की वजह से भाई आगे थे, आज वे इतने भी नहीं है जो हमारे ताई न्यू ही आकर ना भाई मड़ा मोटा तो न्यू सा, वो कर रहा है कि भाई वे उनने के साथ हो रहे हैं, उनने भी डूब कर मर जाना चाहिए जो उस दिन वे इस त-, उस तरिया थे, आज मेरी बेटी का यो हाल कर कर वे उनने के साथ हो रहे हैं, उनने भी डूब कर मर जाना चाहिए।
देखो जी, न्याय, न्याय का साथ देना चाहिए हर किसी ने। अगर उनमें गलती है तो आप लोगों का फर्ज भी यो बने है उनती कहने का, और दूसरी बात इस बेटी थी इंसाफ दिलवाने का। और देखिए, अ, ज़्यादा, अ, दिन हुए नहीं है गुड़िया ने गए हुए, और सारे घाव ताज़ा के ताज़ा हैं। और माँ जब भी बात करे है इसकी आंखें का पानी मतलब रुक नहीं रहा है, ये अपने आप ने बड़ा कंट्रोल भी कर रही हैं। तो जी हमारी गुजारिश यह है प्रशासन से भी बाकी सभी से भी, अगर जितना जल्दी हो सके इस केस में कार्रवाई करी जाए और जिस बेटी थी इंसाफ दिलवाया जावे, और जितना हो सके उनके रिश्तेदार है तभी यह, अ, हमारी, अ, गुजारिश है कि कम से कम सहानुभूति तो आप लोग दे सको, और कुछ नहीं कर सकते तो। हम मानते हैं कि रिश्तेदार का हाथ नहीं होता, लेकिन फिर भी सहानुभूति देने का तो एक दूसरे का इंसानियत के नाते तो फर्ज बनता होगा जी। तो इसी तरह से कुछ और कहना चाहोगे जी?
एक प्रशासन तभी यह रिक्वेस्ट है अक अपने जुकर दया धर्म करके अपनी भाण समझ के या अपने बेटी समझ के न इसका जुकर अच्छे से भाई निर्णय लेना चाहिए। न्यू को ना कि भाई को किससे को की बड़ बोला को की बड़ बोला और भाई क्या है कि उस दबाव तो या कुछ तो भाई गलत का साथ दे, भाई उनने भी जो कर सच का साथ देना चाहिए। जी प्रशासन द्वारा इतनी ये रिकॉर्डिंग पहुंच ली तो और के रह रहा है इतनी रिकॉर्डिंग।
हमारे पास तो जी रिकॉर्डिंग है, ऑडियो रिकॉर्डिंग है उनकी। अगर जिस बहन बेटी के पास जिस मतलब उनके पास रे-, ये रिकॉर्डिंग नहीं होती, उनकी बहन बेटियां तो ऐसे ही चली जाती होंगी, आधे केस तो सामने भी नहीं आते होंगे। हमारे पास इतनी रिकॉर्डिंग होते हुए ये समस्या सोल्व नहीं हो रही हमारी।
ये प्रशासन से जी, आ, न्यू लगा लीजिए आप, एक तरह की बहुत मोटी शिकायत है जी, आप लोग भी जितना हो सके उतना कीजिएगा।
एक एसडीएम तभी एक शिकायत है कि अपने दिल पर हाथ धर के वो नू देखा कि उसका बेटी भाण पोती कुछ तो होगा। उस दिन जो भाई मेरी भी तबीयत खराब थी और पूजा के पापा की भी तबीयत खराब थी, तो मेरा बेटा जो वहाँ अंदर चला गया तो उस, उसने उससे ये जवाब किए हैं क्या तेरा तो यहाँ बैठना भी ठीक नहीं। मेरे बेटे से ये जवाब किए हैं एसडीएम ने कि तेरा तो यहाँ बैठना भी ठीक नहीं। क्या बात है, जो उसका मड़ा मोटा न्यू जो दर्द होया हो है तो वो ये बात कह सका था उसने, जो हमारी हालत दिखण लग रही अगर भाई मम्मी पापा की हालत खराब है तो बच्चा मेरा वहाँ बैठ गया कि भाई मम्मी पापा के बयान देने की वो नहीं है तो भाई मैं बताऊंगा एक आध बात, तक तेरा तो यहाँ बैठना भी ठीक नहीं है। तो उस एसडीएम का न्यू बता के भर रखा था उसमें। तो इसका मतलब आजकल पैसे पैसे रह गए और गरीब का कुछ भी नहीं वो होता कि भाई गरीब के भी तनु देखना चाहिए कि भाई गरीब की बेटी ने भी इंसाफ मिलना चाहिए, हर एक ने साथ देना चाहिए। एक यो हमारी उधर इतनी हालत थी और यो सरकार ने यो के वो कर रखा है, यो मोदी कड़ा पड़ा सोन लाग रहा है आज। अग जो बेटी बोले पढ़ाओ लिखाओ और बोले वो ये नारे लावा है कितना जो ये पेटा में न्यू कह ना कि भाई न्यू पेट में बेटी भ्रूण हत्या कर, बंद करो, रिश्ता अच्छा था भ्रूण हत्या हो जाए वो बढ़िया।
हम भ्रूण भ्रूण हत्या बंद करो,
जो हमने लिखाई पढ़ाई पाली पोसी और मेरी पढ़ी पढ़ाई बेटी खत्म कर दी।
डॉक्टरों को पकड़वा देते हैं ये भी सरकार
बिल्कुल सच्चाई है जी ये, मैं इनकी बात से बिल्कुल पूरी तरह से सहमत हूँ और शायद आप लोग जितने भी दर्शक देखने लग रहे हैं सारे के सारे इस बात से सहमत होंगे, क्योंकि एक बेटी का दर्द है जी और हर किसी ने जिसके यहाँ पे बाण बेटी है वो हर कोई इस दर्द न समझ सके है। तो आप लोग भी सारे समझदार हो जी। छोटे एक दोबारा से मैं एक और रिपीट करना चाहूंगी, किसी ने बूंदी लागे तो लागे जाएगी बात है। जो भी ये लड़कियां ना न्यू लेकर जाए हर बात में जो दहेज की मांग करे है ना, उन डूब कर मरना चाहिए जी। क्या तुम लोग सम, मतलब ये समझ नहीं आती कि लड़की वालों से हिसाब कार बनोगे कि कमाई अपनी होना उस समय पूरा पटे करे, जो दूसरे की कमाई तो पूरा ना पटे, कह देती देंगे बेटी वाले।
एक दिल्ली में मैंने लड़की, हमने लड़की की शादी की थी तो वहाँ केजरीवाल हर एक चीज का वो कर रखा है। केजरीवाल कहाँ पड़ा सो रहा है आज? अब जो मेरी बेटी के साथ ये अन्याय हो रहा है, सारी रिकॉर्डिंग क्या वो सुन नहीं रहा?
पास के गांव में, पास के गांव में हो रहा है।
क्या वो सुन नहीं रहा? उसने भाई हर एक आदमी ने भाई इतनी दूर तक भाई ये रिकॉर्डिंग फैल गई, क्या उसके पास अभी तक कोई बात नहीं कि वो कार्रवाई क्यों नहीं कर रहा? क्या बात है? इस बात का भी इस तक केजरीवाल तक भी शिकायत है।
तो केजरीवाल साहब जी आप भी देखिएगा, ये आप तक, अ, मतलब एक छोटा सा संदेश पहुंचाया, छोटा सा है जी आप खातर यो एक बेटी का दर्द है, अगर हो सके तो जितनी भी आप पर सहायता करी जावे उतना निष्पक्ष जांच करके और इस केस का सुलझेड़ा करवाओ जी। जो भी बाहर मतलब जितने भी ये इस, अम, कांड में जितने भी मौजूद थे उन सारे के सारे ने आप सजा दिलवाकर गुड़िया ने अच्छे से इंसाफ दिलवाने की हमारी यही डिमांड है। आप तक हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है जी आप तक कि जितना हो सके इस कार्रवाई ने थोड़ा आगे बढ़ाओ और जो भी दोषी बाहर घूम रहे हैं उन सारे दोषियां ने अंदर कराया जावे। यह सारा की रिक्वेस्ट आप लोगों से हाथ जोड़ के हैं। इसके अलावा आप आगे की अपडेट जो आप लोगों के पास जिस जैसे भी कभी आवेगी, क्योंकि गुड़िया की अभी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई नहीं है, दो चार दिन में वो आ जाओगी, अ, उसमें क्लियर यूं पता लग जाएगा किस तरह से किए। क्योंकि इन लोगों का कहना है जिस दिन ये गुड़िया ने लेने गए, जब उसकी, अ, डेथ हो चुकी थी, उसके बाद जब उसने ये लेने गए हैं तो वहां पर उनके घर वाले कोई मौजूद नहीं थे। दूसरी बात, गुड़िया का दाह संस्कार उसके पीहर में होया है, उस दूसरे पक्ष से कोई भी बंदा आज तक आ नहीं लिया है, सहानुभूति के लिए भी नहीं, वैसे भी नहीं। ये मैं कोई झूठ तो नहीं करी जी?
नहीं नहीं जी, झूठ नहीं है बिल्कुल भी। और एक वहाँ जो ये कलोई से है जो नम्रता बेटा कहीं सुन रही हो, और तो उससे भी ये रिक्वेस्ट है मेरी कि वो मेरी बेटी उससे सिर्फ मड़ी सी लगाव था नम्रता से, एक बारी वो मेरे पास फोन कर ले।
कलो इससे नम्रता आप समझ सको हो, उसके मामा की लड़की है।
लड़की।
एक बार अगर आप हमने देख रहे हो तो इनके पास कॉल ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इतना ही दुख हम समझा हाँ आपने भी होगा, और इनका दुख तो शायद हम भी नहीं बंटवा सकते, आप भी नहीं बंटवा सकते, क्योंकि माँ का दर्द नहीं बटा करता जी। दूसरी बात है, अगर इस तरह का कुछ हो गया, एक बहू ने पीहर वाले ले जाए हर उड़ जाकर, अ, दाह संस्कार करें तो सोचिएगा जी किस में कमी है। दूसरी बात, इन लोगों का बताना यह है कि गुड़िया जो थी उसके नाक में तो यूं खून आ रहा था और गले वले पर कहीं कोई निशान नहीं था, उसके बावजूद भी ये कहा गया कि भी फांसी खाली थी। चलो खाली हम उनके बाद बड्डी कर दिया, लेकिन आप लोग कहाँ हो जब पूरा का परिवार, पूरा का पूरा परिवार जाकर ना गुड़िया ने अपने, अ, पीहर में लिया आया, आड़ा का दाह संस्कार कर दिया। आप लोग इतने भी ना हुए अगर छोरी ने कम से कम उड़े कर सको थे इतना काम तो। अगर आप लोग निर्दोष थे तो आपको छुपने की जरूरत नहीं थी जी। और आप लोग सभी दर्शक समझदार हो, आप इस बात तय सारे के सारे नु समझ जाओगे कि दोष किस में है। तो इसी तरह से बने रहिएगा zamidar media पे बबली वर्मा के साथ। राम राम जी सारे ने।